नवश्कार दोस्तो मस्जिद बंदर रेलवे स्टेशन ये रेलवे स्टेशन सेंटर और हारवर की जो लाइने हैं उनमें सबसे बेस्ट रेलवे स्टेशन मस्जिद बंदर है मस्जिद बंदर के सबसे नजदीक यानि के छटपती सीवाजी टर्मिनल एक दूसरा है स्टेशन चटपती सीवाजी टर्मिनल से जो भी ट्रेने सेंटर और हारवर की जाती हैं सब मस्जिद बंदर होते हुए चालती हैं मस्जिद बंदर एस्ट और विस्ट दो भागों में बटा हुआ है मस्जिद बंदर के हम एस्ट में अगर हम जाते हैं तो वहाँ पर बड़े बड़े गोडाउन है जो उसके नजदीक ही डाक्याड रोड है वहां से जो भी पोर्ट से माल आता है वो सारे गोडाउन में डंप किये जाते हैं मस्जिद बंदर के पस्चमी की तरफ जब बाहर निकलते हैं, स्टेशन की तरफ स्टेशन से बाहर निकलते ही, हमें यह सबसे बड़ी चीज़ देखनों को मिलती है कि लेफ्ट साइड में ड्राइब फूट की बहुत बड़ी होलसल मार्केट है और थोड़ा सा आगे बढ़ते ही राइट साइड में हम यह देखते हैं कि मुस्लिम बहुल इलाखा होने के करण वहां पर मुस्लिम महिलाओं से संबंधित फैस्ट नेवल टिडिशनल कपों की बहुत बड़ी मार्केट है उस मार्केट में सरारा सलवार समेज, लहँगा, चोली और यहां तक की डिजाइनर बुर्कों का बहुत बड़ा मार्केट है मस्जिद बंदर में हम जब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो यहां पर भी जो है टांसपोर्ट इंडस्टिस के बहुत बड़े बड़े आफिस हैं और जब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं यानि कि 10 से 15 मिनिट का हम वाक करेंगे हम जब चल के जाते हैं तो मुंबा देवी मंदिर है मुंबा देवी बहुत प्राचिन्तम मंदिर है आप ये कह सकते हैं कि मुंबाई जब तापों में बटा था तब से उससे भी पुराना से पुरातन मंदिर मुंबा देवी का मंदिर है मां मुंबाजी का दर्शन सभी लोगों को करना चाहिए मुंबादेवी मांस का आशिरवाद लें और अगर मां का माशिरवाद लेंगे तो मुंबाई हमें तरक्की, रोजगार और फिकास दोनों देती है मुंबाई के सबसे बड़ी पहचान मुंबादेवी से है वैसे बहुत पुरातन तो इसे मुंबई के नाम से ही जाना जाता था लेकिन फिर बीच में जब ब्रिटीस का सासन हुआ तो इसे बॉम्बे नाम से जाना गया फिर यहां की सरकारों ने यहां पर इस सहर का नाम मुंबई रख दिया मुंबा दिभी के नाम से तो दोस्तों जब भी आद मस्जिद बंदर आएं तो ये देखना जरूर जाए यहां के टिरिशनल फैस्टनेबल मार्केट जो मुश्लिम्स महिलाओं के लिए बहतरीन मार्केट है और उसके साथ ही साथ बुम्बा दिवी का भी दरसन जरूर करें हमारे इस एपिसोड में मस्जिद बंदर के बारे में बताया गया है और नेक्स्ट एपिसोड मुम्बा दिवी के बारे में हम आपको सारी जानकारिया देंगे